छत्तीसगढ़ के पूर्व उप मुख्यमंत्री व कांग्रेस नेता टीएस सिंह देव ने कहा, आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र बनाने के लिए समिति का गठन किया गया है। समिति के चेयरपर्सन पी. चिदंबरम और मैं संयोजक हूं। हमारे अतिरिक्त समिति में पंद्रह और सदस्य हैं। समिति के सदस्यों ने दो राज्यों को चिह्नित किया है। इन राज्यों में वे जाकर विचारों का आदान प्रदान करेंगे।
जैसा चिदंबरम सर ने बताया, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष ने आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र बनाने के लिए समिति का निर्माण किया है। चिदंबरम सर उसके चेयरपर्सन हैं, मुझे संयोजक की जवाबदारी दी गई है। हम दोनों के अतिरिक्त पंद्रह और सदस्य हैं इस समिति में। समिति के सदस्यों ने अपने विकल्प से कम से कम दो राज्यों को चिन्हांकित किया है। इन राज्यों में वो जाकर सघन विचारों का आदान प्रदान आमजनों से करेंगे, समूहों से करेंगे, संगठनों से करेंगे, पार्टी के कार्यकर्ताओं से भी करेंगे और सभी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी के अध्यक्षों को भी सूचना दी गई है कि वो अपने माध्यम से ब्लॉक स्तर, जिला स्तर और प्रदेश में भी सुझावों का संकलन करें और जो साथी समिति के जाएंगे उनके साथ भी आदान प्रदान करें और समिति के को अपने जानकारी से वो अवगत करा सकें, ताकि ये जो घोषणा पत्र बनेगा ये केवल एक एकेडमिक एक्सरसाइज ना रहे। जिनके लिए घोषणा पत्र बनना है, जिनके हित के लिए घोषणा पत्र बनना है, आम नागरिक देश का, भारत का, वो भी अपनी सहभागिता निभा सके और इस बाबत ये प्रयास किया जाएगा जहां आमने सामने भी चर्चा हो सके। जहां तक हम नहीं पहुंच पाएंगे या लोग हम तक नहीं पहुंच पाएंगे, उनके लिए आज के तकनीकी युग में ईमेल के माध्यम से और एक वेबसाइट के माध्यम से सुझाव खुले तौर पे आमंत्रित हैं। नब्बे करोड़।